हेलो फ्रेंड्स गुड मॉर्निंग सास्रेकार नमस्ते वेलकम बेक तो माई यूटूब चेनल बाइकर जैसे सर और आज हम लोग जा रहे हैं इंदॉर मेरे कास लागडाउन के बाद में और बहुत लंबे डाइम बाद इंदॉर की राइट कर रहा हूं मैं तो जाए की जो ब कर देखेंगे 99% तो चंसे से कि हम वो बाइक लेकर आएंगे तो अभी बची है सुबह की साड़ेच है और यहां से हम लोग जाएंगे मेरे ओफिस महां पर करेंगे क्योंकि थोड़ा पर सामान भी लेकर आना है केरियर लगाएंगे बाइक में और फिर यहां से हम लोग चॉल करते हैं तो फाइनली एक घंटा बाद हम लोग रेडी हो गए है क्योंकि हमारा भाई एक तौमिशे तरह आदा घंटा लेट आया और एक बहुत इंट्रेस्टिंग बाद यह हो गई कि भाई रेंकोट निलाया अब जो सामान बाद रहे थे तो भाई ने मेरा तो फाइनली हम लोग रेडी है और हम लोग निकल रहे हैं तो चलते हैं और फटा-फट रवाना होते हैं ओके गाइस तो इस टाइम टो रिफ्यूल और बाइक तो पेट बढ़ गया है अपनी बाइक का फूल करवा लिया है और हम निकल पड़े हमारे बढ़वाने से जब इंदौर की तरफ जाते हैं तो 54 किलोमेटर का जो रास्ता पहले बहुत खराब था ना अब ये पूरा बन गया है ये सबसे अच्छी बात है नहीं तो बारिश में बेंट बच जाती अपनी और साथ ही इस रोड को चोड़ा भी कर दिया है और बारिश का मोसा में तो अब सड़क है अच्छी और 4 तरफ है अर्याली प्राइट का मज़ा आ गया है देराग हम लोग कभी निकलने वाले हैं जो नेशनल हाइवे नंबर तीन है उसके नीचे से जाना हमको इसी पर है पर और हम लोग आ गए है उस जगह पर जहां से लोगों को फोलेन पर लगना है अब यहां से इंदोर तक पूरा फोलेन है रोड भी टोप टोप है और सब बढ़िया है तो चलता है यहां से हमारी स्पीड भी बढ़ जाएगी और अब टाइम यहां को कम लगने माला है यह जो तो आप निकलते हैं पूरे डियर अफोका और हेलमेट पहने के बढ़िया से सजदच्क है तो लोग को ऐसा लगता है कि आप रेस लगाने निकलो तो ऐसा नहीं है दोस्त एक तो तुने हेलमेट नहीं पहना है और गीर कर गया तो गरवाले इंतजार करते रहे जाएंगे यहां पर है कसरावात फाटा यहां से राइट लेने से हम लोग जा सकते हैं महेश्वर जहां पर हमला पगला दिवाना की जो शूटिंग हुई थी चीज घाट पर जिसमें मुवी में बनारस का घाट दिखाया गया है ना वह यहां से करीब 12-15 किलोमेटर है कभी जाएंगे मह यहां पर भी राइट करेंगे अच्छा सा पूरा वीडियो बनाएंगे किलेगा वह जो सामने आप पूरा पहाण देख रहे हैं वहां पर है मांडू सिटी इसे सिटी आफ जवाई भी बोला जाता है और कुलमिला के है तो छोटा सकाव रह गया है वहाप पर किसी जमाने मे में लाखो के आबादी हुआ करती ही राजा मारा जाओ के समय मुगल काल की बात कर रहा हूं और बारिश में तो नजा रहा होता है मेरे निमार का एक बहुत शांदा टूरिजम प्लेस हो कभी अच्छी एक राइट करेंगे तो अभी हम लोग लेने वाले हैं छोटा सा ब्रेक निर्मल पेलेस जो रेश्टोरेंट है यहाँ पर चाय पियाएंगे और अगर कुछ नाश्ता गरम और फ्रेश होगा तो वह भी करेंगे तो देखें अब क्या मिलता है यहाँ पर रमको यह निर्मल ढबा और अभी करीब 95 किलोमेटर चलने के बाद हमने फर्स्टो ब्रेक लिया है यहाँ पर चाय अश्ता करेंगे फिल सीथे इंदोर तो करीब 20 मिट का ब्रेक हो गया है अब निकल रहे हैं एक घंटा करीब लगेगा इंदोर पहुशने में यहाँ से गाट सेक्शन आने वाला है तो भाई लोग वीडियो इसकीप मत करना बड़ी आन अजारे मिलने वाले है तो यहाँ से होता है गाट सेक्शन शुरू यह दो हिस्तों में आता है पहला हिस्ता अभी है इसके बाद में कुछ किलोमेटर रोड आएगा और फिर आपस गाट सेक है और अभी फोर्लेंड बनने के बाद यह फोद अच्छा हो गया उससे पहले नजारा इसा होता था हमेशा जाम लगा रहता था चलो अच्छा है भी हमारा भारत भी तरक्की कर रहा है यहां पर जो दूसरा घाट अने वाला है वतलब इस गाट का जो दूसरा हिस्सा है उसको बहराव घाट भी बोला जाता है क्योंकि यहां पर बहरावनात्जी का बहुत पुराना वैतियासिक मंदीर भी है और वह मंदीर है पुराने घाट पर आइमीन फोर्लेंड बनने के जो रोड था वो अलग था और अब जो फोलन बनाए वो अलग जगह से निकला है तो हम लोग जाने वाले हैं और जो घाट था उससे क्योंकि हमारे एरे के बहुत सारे लोगों ने देखा नहीं अभी तक वो इस वीडियो में आपको देखने नहीं मिलेगा क्योंकि वीडिय मिल जाए उस वीडियो का अभी यहां से आप डेरेक्ट वेहरो घाट के बाद कंचिन्यू करने वाले हम और वीडियो मिलेगा आपको इस वीडियो के अप्रोडिंग के दो दिन बाद उस घाट का रास्ता आने वाला है यहां से लेफ्ट थोड़ा आगे जाके लेंगे हाँ यहां से और यकिन मनना भाई लोगों अब क्योंकि इतने सालों से इसका यूज नहीं हुआ है तो अब नजारा और जदा शंदर होगा देखने लायक होगा तो वीडियो मिस्स मत करना और अब इस वीडियो का हम कंचिन्यू करेंगे सीधे इस घाट के बाद तो लेट्स गो अब राइड करेगा जै भाई और आपन बेठने आले पीछे क्या है इससे थोड़ा था पिछवाड़े को हाराम मिलता रहता है शेलो भाई ताप अब कोले भाई ग्रूब यह ओठर मिलके आसन देखो ये देब हगा उरहा है कभी या कभी पिछे कभी आगे कभी पिछे कभी आगे कभी पिछे कवरा प大概 था साह सिर्पेट क्यों भागा रहा है जाये डही यह बहां ज्द भाई future कर दो कि और यहां पर यह बारे शुरू हलकल के शिटार है मेरा कैमरा गिला नहीं हो जाए इसलिए रूप जाएंगे ब्रीच के निचे है हाँ जादा तेश तो नहीं है देखते हैं कुछ देर रुक के नहीं तो फिर एंकोड़ा पहन के निकलेंगे अब हम लोग पहुंच गए इंदोर और यह अपने एक भाई की कार है तो क्योंकि एसना लगे जाए हमारे पास राइडिंग बूट राइडिंगेर अगेर हमारी ज अब यह आ गई है बारिश और बारिश ने रोग गया है अपनी घती को मन्जील की तरह जहां रहे हैं और यह है इंदोर का मौसम पार साथ मिंट देखेंगे नहीं तो फिर एंकोड़ पहेंगे निकलेंगे चलते हैं अब जया भाई और मैं आगा है लोकेशन पर गाड़ी आने वाली है जैसा ही गाड़ी आती आपको बताते हैं उसके बात में कोशिशिश करेंगे भाई से जो भाई की डिमांड और जो हमारा ओफर है वो मेच हो सके हो हम लोग काड़ी दे जा सके है तो बस एकाथ मिंट में मैं भाई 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 के आ रहा है वोनो बाद होगी होस्ता है भाई गाती है तो आपको बाई किखाते हैं तो बाई आप लोगों ने देख ली एक नंबर एक अजर किलोमेटर भी नहीं चली है तो मुझे अधा लग रहा है कि प्रॉपर सर्विसिक भी नहीं करानी पड़ेगी और जो डील वो भी डेन होती ने जरा रही है अभी भाई किया है पेपर लेने एक पर पेपर चेक कर ल यह है अजर भाई जिनकी बाईक थी और जै भाई ने ले ली है दन हुगया सोधा फिलाल हम लोगिया है इंदो राइटियों के बाहर खड़े हैं डॉक्यमेंट भी दे दिये हैं पास से दस दिन में भाई के नाम का हरसिब बन के आ जाएगा सब कुछ हो गया शांदर दरीक अब हम लोग है शोटी कॉल टोली में मेरी बाई का क्लेश ठोड़ा सा नाटक कर रहा है तो दिखाने आए हैं और जैबाई की बाई का साइड लाफ सेट कर वाना है अब आई कर रहा है देखते हैं यह गेश तो मैंने विचड़ा है था अपर साला हूँ बापस क्यों होग अब सोच रहा हूं मैं केबल तो नहीं खराब हो रही इसके केबल हो रही है खराब हाट पन तो आई रहा है तो क्या लग रहा है चल जाएगी जारा हो मणवानी एक साइट किलोमेटर चली जाएगी रास्तर में नहीं खिशा मरेगी अच्छा केबल है इसका खिशा गया है तो बदलते हैं तो क्या देर लगेगा डालते हैं तो बदलते हैं तो क्लेश केबल चेंज हुआ है जो काम करा है आप को इपर बता देता हूं सबस्पेल यहां पे डलाया है वाइट बल लदाक की चिंदी बंदी है जो मेने भी बान ली इस ताल लदाक तो जानी सके यही कर लिया एक वो हार ने लगाया है काला बाला जो देख सकते हो आप और जै भाई ने ले लिया है राइडिंग गेर बहुत आसम और कूल राइड जो भी मेरी भाई पर लाद दिया है कर जाके इसको इसको इस्टॉल करेंगे यह चिंदी अपने भी लटका ली है लदाक वाली और यह अमारे विर्जी है अंकित छाबडा जो भी काम अभी मैंने जय बाई की और मेरी बाई को बताया है पूरा काम भाई के यहां से हुआ है अंकित अटो डेकोर के नाम से विर्जी की शौप है बहुत रिजने मन में है बहुत सही रेट में बहुत अच्छी चीज़े है तो बढ़वानी माला मेरा जो भी भाई या कोई भी किसी भी तरह की एससेरी इस बाई के पास अना और अपना नाम लेने लेना किया जैसी भी तो और भाई फ़ड़ा था स्पेशल ट्रीटमेंट देंगे आपको तो विजी थैंक यू सो मच इतने आउसम चीज़े देने के लिए और चो जाए के राइडिंग किया रहे हैं हम लोग तो कुछ जूढ रहे हैं तो उससे भी आउसम आइटम विर्जी नहीं को दिखाया और अपना इंदोर हैं तो इंदोर आकर एक बार जरू ट्राइए करें तो आज का दिन बहुत हबड़ तबड़ वाला था जैकी बाइक ले लिए फाइनली और अब इंदोर से निकल रहे हम लोग जिस भाई की कार में सुपर सामान रखा था अभी उसी बाई के घर के निच में जरूर और अगर आप लोगों को ट्रेवलिंग देखना अच्छा लगता हो तो वो यू बताना तो आज के लिए वीडियो में इतना ही भाई लोग गुडबाई सास्रियकाल नमस्कार अब राखा